असलाम अलेकुम नमस्कार दोस्तो आज का कॉल हमें बवलू सिंग के घर डग रहां से आया मौके पर हम आ चुके हैं इनके घर के सामने यही लकडी का काट कबार है इसी में इन्हों ने बोला कि मैंने देखा इसमें बहुत ही बड़ा साफ गया है आपको बुलाया इस कबार को हटा लिया जा तभी हम उसका रिस्क्यू कर पाएंगे तभी पता हाँ तो यह काफी फुर्तीला भी है और बड़ा भी है काफी विक साइज का है देख सकते हैं आप काफी खतरनाक है दोस्तों अपने घर के आजू बाजू अगल बगल आसपास सफाई रखें और कचड़ा को हटाए रखें और अपने घर के अंदर भी सफाई रखें और कचड़ा कूड़ा न इकठा करें इससे आपको खतरा हो सकता है यह एक इंडियन रैटी स्नेक है जो बिल्कुल नौन वे निमत होता है तो दोस्तो हम अपने जान की न परवा करते हुए इस अन बोलता जानवरों को बचाते हैं और आपका भी जान बचाते हैं इससनेक से और इसे सुरच्छित तरीके से इसे कोई नुकसान न हो इसका रेस्क्यू करते हैं और हमें भी कोई नुकसान नव हो ये देखते हुए इसका रिस्कू करते हैं और इसे सही वाता वरण में ले जाकर रिलीज करते हैं आप लोग जो हमारा वीडियो देखते हैं और हमारे चैनल पर आप प्यार देते हैं और हमारे वीडियो का जानकारी आप हासिल करते हैं इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और बधाई हो तो इसको हमने बोरी में पैक कर लिया और इसके अनकुलित वाता वरण में ले जाकर रिलीज करेंगे तो आप लोग हमारे चैनल पर इसी तरह से प्यार देते रहें और आसिरबाद देते रहें दुआ देते रहें ताकि हम एक काम आगे भी करते रहें और करते रहेंगे आप लोगों का आसिरबाद दूआ रहेगा तो काफी चाइन तक हमें काम करते रहेंगे तो अब हम इसे लेकर चलते हैं गोनी को जराब बांद लिया जाए और इसे लेकर चला जाए जहाँ पर आद्मियों का आना जाना नहीं होता है वहाँ पर इसे जिलीच कर दिया जाए तो यहाँ पर हम आ गए हैं जहाँ पर इनके लिए अनकुलित वातावरण होगा तो पिछले वीडियो में हम बताए थें कि वेट करिए उसी में से तीसरा स्नेक है इसे इंगलिस में इंडिया रैट स्नेक हिंदी में धामन कहीं कहीं घोडा पचाड भी करते हैं बंगला में दड़ास करते हैं यह बिल्कुल नौन वे निमस होता है और गाओं के लोग इसे मार देते हैं यह बिल्कुल गलत करते हैं ऐसा न करें दोस्तों यह हमारे पर्यावरण मित्र होते हैं इसे बचाएं आप लोग बचाएंगे तो हमारा पर्यावड़न बचा रहेगा दोस्तो अगर हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वेल आइगन को प्रेस कर लीजिए आल पर टच कर लीजिए तभी आप लोगों को हमारा नोट कारी मिलता रहेगा तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें ठाइंक्यू दोस्तों